सदगुरु, मैं विज्ञान पृष्ठभूमि का छात्र हूँ। इस दुनिया के अधिकांश धर्म दावा करते हैं कि ईश्वर ने इंसानों को बनाया, पर मानव विकास का विज्ञान कहता है कि इंसान बंदरों से विकसित हुए हैं। मुझे किसमें विश्वास करना चाहिए?
आप किसके करीब महसूस करते हैं?
इंसान होने के कारण मुझे लगता है कि मैं इंसानों से विकसित हुआ हूँ।
देखिए, अगर आप रिवर्स गियर में हैं तो आपको पहला चुनना चाहिए। धर्मगुरुओं की बात कि आपको ईश्वर ने बनाया है और आप उस दिशा में जा रहे हैं तो बंदर की दिशा में ना जाएँ, ईश्वर के पास वापस जाएँ। लेकिन अगर आप विकास करना चाहते हैं तो डार्विन की सुनना बेहतर है, क्योंकि आपके विकास की अभी गुंजाइश है या आप पूरे विकसित हो चुके हैं? मैं पूछ रहा हूँ।
अभी विकास की गुंजाइश है।
विकास की गुंजाइश है। अगर विकास की गुंजाइश है तो एक संभावना है कि आप उससे बेहतर इंसान बन सकते हैं जो आप आज हैं। तो अगर आप फॉरवर्ड गियर में हैं तो डार्विन के साथ जाइए, और रिवर्स गियर में हैं तो ईश्वर के साथ। हाँ, क्योंकि अगर आप उस मार्ग पर जाना चाहते हैं तो भक्ति जरूरी है। भक्ति मतलब डिवोशन, यह शब्द डिसोल्यूशन से बना है, यानी घुलना। आप घुल जाना चाहते हैं अपनी भक्ति के, आपकी भक्ति चाहे जिसकी भी हो, आप उसमें विलीन हो जाना चाहते हैं। तो एक तरह से ये एक तरीका है
Making yourself less and less and less,
खुद को कम से कम बनाने का, ताकि आप बिल्कुल शून्य बन जाएँ। ये जीने का एक शानदार तरीका है। भाषा में बोलने पर यह अच्छा नहीं लगता कि आप कम से कम बनना चाहते हैं। नहीं, जब आप वाकई शून्य हो जाते हैं तो आप असीम भी हो जाते हैं। तो भक्ति एक मार्ग है, पर आप में वो नहीं है, क्योंकि आपने थोड़ी आधुनिक शिक्षा पा ली है और आप तर्क से सोचने लगे हैं। अगर आप तर्क से सोचते हैं तो स्वाभाविक रूप से आप देख सकते हैं कि धरती पर जीवन विकसित हुआ है, इसमें कोई संदेह नहीं है। अगर आप आगे जाना चाहते हैं तो आपको देखना होगा कि आपके ठीक पीछे बंदर है। एक कदम पीछे और आप वहाँ पहुँच जाएँगे। जल्दी जल्दी आगे बढ़ना बेहतर है, क्योंकि आज कुछ वैज्ञानिक कह रहे हैं कि आपके और चिंपैंजी के बीच के डीएनए का अंतर सिर्फ एक दशमलव दो तीन प्रतिशत है। एक दशमलव दो तीन प्रतिशत बहुत अधिक अंतर नहीं है, है ना?
isn't it?
तो अगर आप एक दशमलव दो तीन प्रतिशत से खुश नहीं हैं तो आपको अपने विकास में तेज़ी लानी होगी। योग की पूरी प्रणाली बस यही है। अपने विकास को तेज कैसे करें? आप जो हैं, उसके हर आयाम में उस प्रक्रिया को तेज कैसे करें? अभी आप विकास की बात कर रहे हैं। तो चार्ल्स डार्विन ने जो भी कहा, एक बकरी जिराफ बन सकती थी। उसमें लाखों साल लगे। एक सुअर हाथी बन सकता था और उसमें कई लाख साल लगे और एक बंदर आदमी बन गया, जो इतनी तेज़ी से हुआ कि मानव वैज्ञानिकों का कहना है कि बीच में कहीं कोई कड़ी छूटी हुई है। यह बहुत तेज़ी से हुआ। तो अगर विकास हुआ है, जब आप बंदर थे, आपने इच्छा नहीं की कि मैं इंसान बनना चाहता हूँ। आप में ऐसी कोई इच्छा नहीं थी। प्रकृति ने बस आपको आगे धकेला। यह बस जीवन की लालसा है। यह कोई चेतन चीज़ नहीं है, बस जीवन की लालसा है बेहतर होना। एक अमीबा से यहाँ तक कल्पना कीजिए कि कितना काम हुआ है। अविश्वसनीय है है ना? जितना भी समय लगा हो, एक कोशिका वाले जीव से एक इंसान में बदलने में कितना ज़बरदस्त काम हुआ है। पर अब आप ऐसे रूप में पहुँच गए हैं जहाँ आपका विकास सिर्फ़ चेतनता में हो सकता है। पंद्रह हज़ार साल, पंद्रह हज़ार साल से ज़्यादा समय पहले आदि योगी ने कहा था, जब उनके सात ऋषियों ने पूछा, उनके सात ऋषियों ने उनसे प्रश्न पूछा, जीवन कैसे घटित हुआ? आपने नौ अवतारों के बारे में सुना है? वे क्या हैं?
Matsya Kurma Varaha Vamana Narasimha Parashurama Krishna Buddha कल्कि।
तो कृपया देखिए कि उन्होंने क्या कहा। यह काफ़ी कुछ चार्ल्स डार्विन के शब्दों की तरह है। पहला है मछली, मत्स्य अवतार। अगला है जल स्थलचर कछुआ। फिर वे बाकी सभी छोटे रूपों को छोड़कर स्तनपाई पर आते हैं। पहला स्तनपाई जिसकी हम बात करते हैं, वो है वराह या सुअर। सुअर को मारना सबसे मुश्किल होता है, क्योंकि वो अपने शरीर से बहुत जुड़ा होता है। आज भी अगर आप बुरा बर्ताव करेंगे तो लड़कियाँ कहेंगी, ये सुअर जैसा है। हाँ या ना? तो जो चीज़ बहुत असभ्य है, आप उसे सुअर जैसा कहते हैं। तो पहला पशु स्तनपाई सुअर है। उसके बाद नरसिंह। नरसिंह का अर्थ है आधा इंसान आधा पशु। अगले हैं वामन, यानी बौना इंसान। अगले हैं परशुराम, जो एक पूर्ण विकसित इंसान है, मगर विस्फोटक और बेकाबू, अस्थिर।
अगले हैं राम, एक शांतिपूर्ण इंसान। अगले हैं कृष्ण, एक प्रेमपूर्ण, उल्लासपूर्ण इंसान। अगले हैं बुद्ध, जो ध्यान करने वाले इंसान थे। अगला एक रहस्यपूर्ण इंसान होना है। ये उन व्यक्तियों की बात नहीं है। बस उन लोगों को एक मील के पत्थर की तरह इस्तेमाल किया गया। यही जीवन के विकास की प्रकृति है। कई रूपों में ये डार्विन के विकास के सिद्धांत के साथ साथ चलता है। डार्विन के विकास का सिद्धांत सिर्फ़ एक सौ बावन साल पुराना है। आदि योगी ने इसके बारे में बताया था पंद्रह हज़ार साल से भी ज़्यादा समय पहले। और फिर स्वाभाविक रूप से अगला प्रश्न है, क्या हम और विकास कर सकते हैं? क्योंकि जब आप अपनी परीक्षा के लिए पढ़ना चाहते हैं तो आप सोचते हैं कि काश आपके पास थोड़ा और दिमाग होता। हेलो? ऐसा होता है या नहीं? तो स्वाभाविक प्रश्न है, क्या मैं और विकास कर सकता हूँ? अगर एक कोशिका वाला पशु इतना बड़ा बन सकता है तो क्या मैं और आगे जा सकता हूँ? तो आदि योगी बोले, आधुनिक न्यूरोलॉजिस्ट भी इसी बात को अलग भाषा में कह रहे हैं। आदि योगी बोले, सौर मंडल और उसकी अंक गणित की प्रकृति को देखते हुए जिस तरह से पृथ्वी, चंद्रमा और सूर्य हैं, ये तीन बहुत महत्वपूर्ण हैं। इसीलिए पूरी योगिक प्रणाली इन तीन पहलुओं के आसपास है। इन तीनों की महत्वपूर्ण भूमिका है। वे बोले, जब तक कि सौर मंडल की कोई बुनियादी चीज़ नहीं बदलती, आपका शरीर और विकास नहीं कर सकता, पर आप चेतनता में विकास कर सकते हैं। चेतनता में विकसित होने से हमारा मतलब है, मैं आपको दिखा सकता हूँ या हम आप पर प्रयोग कर सकते हैं, अगर आप इच्छुक हों। हाँ, हम आपको कुछ सिखाकर आपको दिखा सकते हैं कि आपकी बुनियादी जेनेटिक्स बदल जाएगी। तीन से नौ महीनों के अंदर अपने सिस्टम के साथ कुछ चीज़ें करने पर। अगर आप एक निश्चित अनुशासन अपनाने के लिए तैयार हैं तो आपकी जेनेटिक्स बदली जा सकती है, आपकी बुद्धिमानी का स्तर बदला जा सकता है, जिस तरह आप जीवन का अनुभव करते हैं वो बदला जा सकता है। तो वे बोले, आप चेतनता में विकास कर सकते हैं, मगर शारीरिक रूप से विकसित नहीं हो सकते जब तक कि ग्रहों की व्यवस्था में कुछ ना बदले। आधुनिक न्यूरोलॉजिस्ट ऐसा ही कुछ कह रहे हैं। तो अगर आप आगे जा रहे हैं तो डार्विन को चुनिए। अगर आप पीछे जाना चाहते हैं, पीछे कोई बुरी जगह नहीं है। अगर आप पीछे जाना चाहते हैं, ये मत सोचिए कि पीछे जाना नकारात्मक है। नहीं, अगर आप विलीन होना चाहते हैं तो ईश्वर की ओर जाइए। अगर आप विकसित होना चाहते हैं, ये एक तरीका है। ये दो अलग अलग तरीके हैं एक ही चीज़ को करने के।